बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे मिठाई जो बहुत ही टेस्टी बनती है और कम चीज़ों से बनके तैयार हो जाती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन गरम करेंगे और पैन गरम हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप चीनी। चीनी जितना हमने डाला है वही कप से हम एक कप माप के पानी भी डालेंगे। इसका जो रेशियो है दोस्तों वो रहेगा वन इस टू वन, जितना चीनी लेना है उतना ही पानी लेना है। और इसको हम अच्छी तरीके से बॉईल कर लेंगे। बॉईल करेंगे, ये चीनी जो है ना वो अच्छी तरीके से पिघल जाने देना है। हमें कोई तार वाली चाशनी जो है वो यहाँ पे तैयार नहीं करनी है। इसके लिए हमने यहाँ पे थोड़ा सा इलायची भी लिया है। अगर इलायची पाउडर आपके पास है तो वो आप डाल सकते हैं, नहीं है तो इलायची को इस तरीके से कूट के आप इसमें डाल सकते हैं। और ये देखिए चीनी जो है वो बहुत अच्छी तरीके से पिघल चुकी है और कोई तार वाली चाशनी हमने नहीं बनाया है। बस जस्ट चीनी को एकदम पिघला देना है। जैसे ही चीनी हमारी पिघल जाएगी बस हमारी चाशनी जो है वो तैयार हो गई है और हम गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ कर देंगे। इसके बाद हम दूसरा स्टेप करेंगे। दूसरे प्रोसेस में हमें सबसे पहले suji लेनी है। suji जो आप कोई भी ले सकते हैं। अगर आपके पास मोटी वाली है तो आप उसे पीस लें मिक्सर में। हमने यहाँ पे एकदम महीन वाली जो suji आती है ना वही suji का इस्तेमाल किया है। अगर आपकी suji मोटी है तो आप उसे मिक्सर ग्राइंडर में अच्छी तरीके से पीस लें। उसके बाद एक कढ़ाई गरम करना है। कढ़ाई गरम होते ही आप इसे मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भून लें। इससे क्या होगा कि suji का जो कच्चापन है वो चले जाएगा और जो मिठाई है वो हमारी टेस्टी बनेगी। तो इस तरीके से हमने suji को थोड़ा सा भून लिया है तीन से चार मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं। इसका कलर चेंज तो बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दूध। आप चाहें तो suji को साइड में रख दें, दूध पहले डाल सकते हैं। हम एक ही साथ डाल दे रहे हैं, suji पहले से ही इसमें है। हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। इसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं एक कप दूध। आप जो दूध है वो कोई भी ले सकते हैं और दूध को हमने गर्म नहीं डाला है, ठंडा दूध डाला है जो रूम टेम्परेचर पे आता है। आप पहले उसको गर्म कर ले फिर ठंडा कर ले। और इस तरीके से हमने यहाँ पे एक कप दूध डाल के पहले मिक्स कर लिया है और ये फिर दूसरा कप दूध है वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं। तो इसका जो रेशियो है जो वन इस टू टू का रहेगा। हमने वन कप यहाँ पे suji लिया था तो टू कप उसके हिसाब से हम दूध लेंगे और इन सबको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं, इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है हमने और ऑन करने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। इसका लम्स को तोड़ते हुए मिक्स करना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। और इस तरीके से लो फ्लेम पे हमने इसको अच्छी तरीके से पका लिया है और दूध भी है इसमें पूरी तरीके से ऑब्जर्व हो चुकी है। और ये देखिए बिल्कुल आटे की फॉर्म में ये आ गई है। जब ये पैन छोड़ने लग जाए तो आप इसको निकाल दें। आप चाहे तो इसमें वन टू टेबल स्पून घी भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें कुछ नहीं डाला है। ये बहुत अच्छा आसानी से पैन छोड़ रहा था क्योंकि मैंने नॉन स्टिक का इस्तेमाल किया है। इसके बाद एक बर्तन में हमने इसको फैला दिया है और इसको हम हाफ आवर के लिए या जितनी देर के लिए आप पंखे के सामने रखें, जब ये ठंडे हो जाएंगे, जब आप इसे हाथों से अच्छी तरीके से पकड़ पाएंगे या छू पाएंगे तब आप इसको अच्छी तरीके से मैश करें। आपको ये जो हाथ का जो ये दिख रहा है नी, इस, इसी से आपको अच्छी तरीके से इस तरीके से मैश करना है, एकदम आटे की तरह इसको मैश करना है। ये देखिए एकदम जो है यहाँ पे छोड़ देगा जो बर्तन है उसमें बिल्कुल भी ये नहीं चिपकेंगे। अगर आपका suji थोड़ा चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा घी हाथों में लगा लें या थोड़ा सा घी ऊपर से डाल के उसके बाद आप इसको अच्छी तरीके से मैश कर लें। और यहाँ पे आटे के फॉर्म में ये बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसको अच्छी तरीके से मसलना है आपको, इस बात को याद रखना है। और फिर से इस तरीके से एक बॉल हम बना लेंगे। हम सबसे पहले एक छोटा बॉल बना रहे हैं क्योंकि ये हम फर्स्ट में डालेंगे इसीलिए। तो ये छोटी सी बॉल हमने बनाई है और इसको हम हाथों की मदद से हल्का सा इस तरीके से प्रेस कर देंगे। इससे ये होगा ना कि ये अंदर से भी बहुत अच्छी तरीके से पक जाएंगे। आप चाहे तो गोल गोल भी रख सकते हैं, पर थोड़ा ज़्यादा देर आपको पकाना होगा या suji आपके अंदर थोड़ी कच्ची भी रह सकती है। और ये देखिए हमने बड़े-बड़े यहाँ पे gulab jamun बना रही हूँ, तो ये चपटे gulab jamun आप इसे कह सकते हैं। और इस तरीके से हमने हाथों की मदद से थोड़ा सा इसको प्रेस कर दिया है। ये देखिए इससे यह है ये बहुत अच्छी तरीके से अंदर से पक जाते हैं। और यहाँ पे हमने सारे पेड़े बना लिए हैं gulab jamun के लिए। और हमने यहाँ पे कढ़ाई गरम कर ली है और कढ़ाई गरम होते ही हमने रिफाइन ऑयल इसमें डाल दिया है। और जो सबसे छोटे वाले हमने बनाए थे gulab jamun वो हम पहले डालेंगे। इससे ये होगा कि पह-, suji फट रही है या नहीं फट रही है ये आपको पता चलेगी। बहुत बार ऐसा होता है कि ये पेड़े डालने के बाद, या आप gulab jamun बोल सकते हैं, डालने के बाद वो फटने लगते हैं। तो ये आप चेक करने के लिए एक छोटा सा इसमें पहले बॉल डाल दें। ये बिल्कुल नहीं फट रहे हैं, मैंने एक मिनट इसको देख लिया है। उसके बाद हमने इसमें सारे gulab jamun के जो हमने पेड़े बनाए थे वो हमने इसमें डाल दिए हैं। और इस तरीके से हमने इसे सबसे पहले लो फ्लेम पे एक से दो मिनट सेका है। उसके बाद गैस का फ्लेम हमने मीडियम टू हाई कर दिया था। और इस तरीके से पलटते हुए इसका कलर हमें चेंज कर लेना है। हम इसका कलर गोल्डन ब्राउन करेंगे। ये देख सकते हैं ये बहुत अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। यहाँ पे कैमरा बंद हो गया था तो मैंने डाला है ये दूसरा बार, वो वाला हम आपको दिखा रहे हैं। जो मैंने पहली डाली थी gulab jamun वो सब नहीं दिखा पाया आपको। और ये देखिए इस तरीके से आपको डाल देना है रस भी इसके ऊपर। अगर आपको कोई और मतलब डीप कोई बर्तन है तो उसमें आप डालें ताकि चाशनी में एकदम डूबी रहे, तो ये बहुत अच्छे से मतलब कि सॉफ्ट हो जाएंगे। और इसको हमें ढक करके कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए छोड़ देना है आराम से। मैं आपको ज़्यादा नहीं यहाँ पे टू आवर के बाद दिखा रही हूँ, तो टू आवर में ही ये अच्छे खासे ऑब्जर्व हो जाते हैं, रस को अच्छा खासा ये पी लेता है। अब मेरे रस भी थोड़े से कम पड़ गए थे दोस्तों, तो मैंने थोड़ी सी मतलब यहाँ पे हाफ कप से भी कम चीनी लेकर के मैंने उतने की चाशनी बना के इसमें डाली है।
आप एक बार में ही चाशनी थोड़ा ज़्यादा बना लें। और इस तरीके से मैंने इसको गार्निशिंग की है। थोड़े से हमने चांदी के वर्क लगाए हैं, कुछ पिस्ते हमने इस पे डाले हैं और ये टेस्टी सा एकदम लजीज सा यहाँ पे gulab jamun तैयार है। आप इसे चपटे gulab jamun भी कह सकते हैं और ये बिल्कुल रसीले और सॉफ्ट बने हैं। हम आपको यहाँ पे दिखा सकते हैं दोस्तों, ये देखिए ये सॉफ्ट भी है, इस तरीके से प्रेस करने से रस भी निकल रहे हैं। तो आप कोई भी त्यौहार का मौका हो या कोई भी खुशी का मौका है तो ये मिठाई आप आराम से घर में बना सकते हैं। मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे फेसबुक पेज को भी जरूर फॉलो।